हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, अक्सर आपने घर में देखा होगा कि इस सब्ज़ी को हमेशा नकारा ही जाता है कि मैं नहीं खाऊंगा, मैं नहीं खाऊंगा, लेकिन ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है अगर इस तरह से बना दी जाए तो। वैसे तो गोल बैगन है तो इसका ज़्यादातर लोग चोखा बना करके खाते हैं, लेकिन आज आप इस तरह से सब्ज़ी बना कर खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और मैं आपको एक बैगन से दो recipe बना करके दिखाऊंगी। एक recipe मेरी कल जाएगी। तो हम घर में हम सिर्फ दो लोग हैं और बैगन का साइज़ आप देख रहे हैं कितना बड़ा है, तो हम दो लोग इतना बैगन नहीं खा पाएंगे, तो मैं दो तरह की सब्ज़ी बनाऊँगी। और बना करके रख देने से, बासी खाने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। थोड़ा सा बनाइए, थोड़ा सा खाइए। तो अगर आप लोग भी घर में सिर्फ दो लोग रहते हैं तो आप मुझसे जुड़िए, आपको एक से बढ़ कर के एक recipe मिलेगी खाने के लिए जो सिर्फ दो लोगों के लिए होगी। तो यहाँ पर आधे बैगन को मैं इस तरह से थोड़ा बड़े साइज़ में कट की हूँ, छोटा छोटा कट नहीं करना है, इसी साइज़ में आप भी कट करिएगा। और ये जो हमारा आधा बैगन बचा, मैं बचा करके रखी हूँ ना, उसे सेपरेट करके रख दीजिएगा। तो बैगन के साथ हम यहाँ पर आलू लिए हैं, तो आलू को बहुत बड़े-बड़े साइज़ में कट नहीं करना है, आलू हमें छोटे ही साइज़ में कट करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक आलू में हम जो है कि आठ टुकड़े किए हैं, तो इसी तरह से आप भी आ, कर लीजिएगा। और आप अगर आलू नहीं खाते हैं या फिर शुगर पेशेंट है तो आप आलू को अवॉइड भी कर सकते हैं इस सब्ज़ी में। बिना आलू के भी ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आधे बैगन को मैं इस तरह से उठा करके रख दे रही हूँ, क्योंकि इसकी सब्ज़ी मैं नेक्स्ट डे बनाऊँगी। और यहाँ पर देखिए सब्ज़ी में बघाड़ देने के लिए हम लिए हैं प्याज है और लहसुन की कुछ कलियाँ हैं, सब्ज़ी की क्वांटिटी के हिसाब से चीज़ें ली हूँ। और यहाँ पर हम अदरक लिए हैं और हरी मिर्च, तीखे के हिसाब से आप हरी मिर्च ले लीजिएगा। और कढ़ाई हम रख दिए हैं गरम होने के लिए। और बहुत थोड़े से तेल और मसाले में हम ये सब्ज़ी बनाएंगे। बहुत थोड़ा सा आप देख रहे होंगे, करीब मतलब कि दो चम्मच के लगभग हम यहाँ पर तेल लिए हैं। और आप चाहें तो इससे भी कम तेल में ये सब्ज़ी बना सकते हैं। और हम यहाँ पर पंचफोरन का तड़का दिए हैं। तो आप बैगन की कोई भी सब्ज़ी बनाइए, उसमें पंचफोरन का तड़का दीजिए तो थोड़ा सा अलग टेस्ट आता है। और हींग डाले हैं। बैगन की सब्ज़ी हो और हींग ना हो तो ये हो नहीं सकता, क्योंकि बैगन की सब्ज़ी लोग इसीलिए नहीं खाते हैं क्योंकि वो थोड़ी सी बादी होती है, गैस बनाती है। लेकिन जब आप इस तरह से बना करके बैगन की सब्ज़ी खाएंगे ना तो बिल्कुल भी गैस नहीं बनाएगी। और लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और प्याज जो कट के रखे थे उसका हम तड़का दे दिए हैं। और आलू भी इसी टाइम में, मतलब बहुत ज़्यादा प्याज को ब्राउन नहीं किए हैं और तभी हम आलू डाल दिए हैं।
तो आलू को थोड़ा पहले इसलिए डाले हैं फ्रेंड क्योंकि आलू थोड़ा गलने में टाइम लेती है और बैगन हमारे तुरंत गल जाते हैं। तो हमें बिल्कुल भी सब्जियों को एकदम से गला करके ख़त्म नहीं करना है। और इस तरह से बनाएँगे ना तो हर एक चीज़ आपकी एकदम खिल करके दिखेगी सब मतलब प्लेट में कि हाँ आपने कौन सी सब्ज़ी बनाई है। और नहीं तो सारी चीज़ों अगर एक साथ डाल दीजिए ना तो बैगन तो एकदम से गल जाते हैं, उनका अता पता ही नहीं रहता है कि कहाँ पर है। तो यहाँ पर बहुत थोड़ा सा हम मसाले का यूज़ करेंगे, मसाला भी नहीं डाल रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ हम हल्दी डालेंगे थोड़ा सा सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से, मतलब आधा चम्मच से भी कम हम हल्दी डाले हैं। और या और यहाँ पर हम डाले हैं नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है फ्रेंड, लेकिन आप हिसाब से डालिएगा, कहीं तेज़ ना हो जाए। और फिर उसके बाद इसको ढक ढक करके हम पका लेंगे। तो यहाँ सब्जी बैगन जो होता है ना, अगर अकेले बैगन को डाली मतलब मैं डाली हूँ ना तो बैगन जल्दी पानी नहीं छोड़ता। तो हम जो मसाले वगैरह मतलब हल्दी वगैरह डाले हैं ना तो वो जले ना प्याज वगैरह, इसलिए इसमें कम से कम मतलब कि चार चम्मच के लगभग पानी डाले हैं। ज़्यादा पानी हमें इसमें यूज नहीं करना है अभी। और यहाँ देखिए सब्जियों को आलू एकदम से परफेक्ट मतलब कि गल चुका है और बैगन भी हमारा फिफ्टी परसेंट हो गया है। तब हम इसमें डाल रहे हैं ये पालक। तो फ्रेंड अगर हम बैगन, पालक, आलू सब कुछ को एक साथ डाल देते हैं ना तो बैगन आपकी एकदम से गल जाती है और उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता। जब आप इस तरह से आप मतलब कि बैगन पालक की अगर सब्ज़ी बना रहे हैं तो बनाइए तो आपकी सब्ज़ी एकदम बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और मन मतलब आप इसे टिफ़िन में भी खा सकते हैं, सुबह जल्दीबाजी की ब्रेकफास्ट में भी आप बना सकते हैं। एक टमाटर कट करके डाले हैं, डाल रहे हैं और सिर्फ दस मिनट में ये सब्ज़ी बन करके आपकी रेडी हो जाती है। आप चाहें तो यहाँ गरम मसाला फ्रेंड थोड़ा सा बहुत आप देख रहे होंगे ना कि गरम मसाला बहुत थोड़ा सा डाले हैं हम, ज़्यादा गरम मसाला इस सब्ज़ी में नहीं यूज कर रहे हैं। बहुत आप देख पा रहे होंगे कि कितना कम तेल और मसाले में ये सब्ज़ी बन रही है, लेकिन फ्रेंड यकीन मानिए इतने कम तेल मसाले में बनी ये वाली सब्ज़ी बहुत मतलब जायके की लगती है, मस्त लगता है खाने में। अगर आप मेरे इस तरीके से सब्ज़ी बना करके और जैसे मैं खाऊंगी उस तरह से खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगेगी। और आप न चाहते हुए भी कम से कम अगर आप सुबह नाश्ते में एक ही पराठा खाते हैं तो दो खाएंगे और दो खाते होंगे तो तीन खाएंगे, इतनी ज़्यादा ये सब्ज़ी टेस्टी लगती है। और हर मतलब इसे आप सुबह टिफ़िन में दे सकते हैं, आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं और डिनर में भी कर सकते हैं। तो मुझे थोड़ा सा मेरा नमक कम लग रहा था क्योंकि हम अभी पालक डाले हैं और तो पालक अपना पानी छोड़ा हुआ है ना, इसलिए तो थोड़ा सा नमक हम यहाँ पर और मिक्स किए हैं और मेरी सब्ज़ी बन करके रेडी हो गई है। बस दो मिनट और आप इसे ढक करके पका लीजिएगा तो एकदम परफेक्ट आपकी सब्ज़ी बन करके रेडी हो जाएगी। तो लुक वाइज भी आप देख रहे होंगे कि हर एक चीज़ बैगन, पालक, आलू सब कुछ दिख रहा है एकदम, टमाटर वगैरह। तो ये वाली सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड। बैगन बैगन में कहिए तो ये सब्ज़ी सबसे परफेक्ट लगती है, बिना तेल मसाले की होती है और हेल्दी भी होती है क्योंकि आ मतलब पालक और जो हमारा बैगन है ना वो आयरन से भरपूर होता है। अगर मतलब हींग वगैरह अच्छे से पंचफोरन वगैरह का तड़का दे करके खाइए तो ये कभी भी गैस नहीं बनाएगी आपको, यकीन नहीं होता तो आप एक बार बना करके खा करके देखिए, बिल्कुल भी गैस की आपको शिकायत नहीं होगी। तो आज से आप मतलब कि अगर नहीं खाते होंगे ना, इस तरह से बनाइए, बैगन को नकारिए नहीं, इस तरह से बना करके खाइए। और धनिया की पत्ती ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन है तो आप धनिया की पत्ती डालिए, इस धनिया की पत्ती से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए। तो बस मेरी सब्ज़ी देखिए एकदम परफेक्ट बन करके रेडी हो गई है। आप इसे लंच बॉक्स में भी, हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं क्योंकि बच्चों को भी ये सब्ज़ी पसंद आएगी। तो दो लोगों के हिसाब से मेरी सब्ज़ी देखिए कितनी परफेक्ट बनी हुई है। और मैं इसके साथ बना रही हूँ ये पराठे। तो baganpalkkisabji और पराठों का कॉम्बिनेशन फ्रेंड बहुत परफेक्ट लगता है। वैसे तो आप किसी भी चीज़ से खाइए, लेकिन पराठे से खाएंगे, तीन कोने वाली पराठे के साथ, यकीन मानिए दो की जगह तीन पराठे तो एकदम आराम से खा लेंगे, या जो तीन खाते हैं वो चार खाएंगे। तो फ्रेंड आपको याद दिला दूं, अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा फ्रेंड। और ये सब्जी देखिए कितनी मतलब कि प्लेट में जायके की लग रही है। तो फ्रेंड मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।